जानते हैं अकाल मृत्यु क्या है, अकाल मृत्यु क्यों होती है, क्या सबकी अकाल मृत्यु हो सकती है या किन व्यक्तियों की कभी भी अकाल मृत्यु नहीं होती, इन सब के बारे में जानेंगे। तो आयु के पुद्गल कम या स्वल्प होते हैं तब स्वस्थ प्राणी की भी दुर्घटना के बिना ही मृत्यु हो जाती है, और अगर आयु के पुद्गल अधिक होते हैं तब दुर्घटना और रोग होने पर भी व्यक्ति आश्चर्य पूर्ण ढंग से जीवित रह जाता है। आयु दो प्रकार की होती है। अपवर्तनीय आयु यानी जो आयु बंधकालीन स्थिति के पूर्ण होने से पहले ही भोगी जा सके वो अपवर्तनीय आयु है। दूसरी प्रकार की आयु है अनपवर्तनीय आयु, यानी जो आयु बंधकालीन स्थिति के पूर्ण होने से पहले न भोगी जा सके वो अनपवर्तनीय आयु है। अगले जन्म की आयु वर्तमान जन्म में ही निश्चित हो जाती है। उस समय अगर परिणाम मंद हो तो आयु का बंध शिथिल होता है, जिसके कारण निमित्त के मिलने मात्र से ही आयु की बंधी हुई काल मर्यादा घट जाती है। इसके विपरीत अगर परिणाम तीव्र होते हैं तो आयु का बंधन भी गाढ़ होता है, जिससे निमित्त के मिलने पर भी बंधी हुई काल मर्यादा नहीं घटती। तीव्र परिणाम जनित गाढ़ बंध वाली आयु शस्त्र, विष, दुर्घटना आदि के प्रयोग होने पर भी अपनी नियत काल मर्यादा से पहले पूरी नहीं होती, बल्कि मंद परिणाम जनित शिथिल बंध वाली आयु शस्त्र, विष और दुर्घटना का योग होते ही अपनी नियत काल मर्यादा समाप्त होने के पहले ही अंतर्मुहूर्त मात्र में भोग ली जाती है। आयु के इस शीघ्र भोग को अपवर्तना या अकाल मृत्यु कहते हैं और नियत स्थिति तक आयु को भोग लेने को अनपवर्तना या काल मृत्यु या स्वाभाविक मृत्यु कहते हैं। अपवर्तनीय आयु सोपक्रम या उपक्रम से सहित होती है। तीव्र शस्त्र, तीव्र अग्नि, तीव्र विष आदि जिन निमित्तों से अकाल मृत्यु होती है उन निमित्तों का प्राप्त होना उपक्रम है। अनपवर्तनीय आयु सोपक्रम और निरुपक्रम दोनों प्रकार की होती है। इस आयु को अकाल मृत्यु लाने वाले कई निमित्तों की प्राप्ति होती भी है और नहीं भी होती। निमित्त मिलने पर अनपवर्तनीय आयु वालों की आयु पूर्ण नहीं होती, वे जीवित ही रहते हैं। वे अकाल मृत्यु किसी भी हालत में प्राप्त नहीं कर सकते। हर एक प्रकार की दुर्घटना में वे बच निकलते हैं।
नारक, देव, असंख्यात वर्ष जीवी मनुष्य और तिर्यंच, चर्म शरीरी और त्रिषष्टि श्लाका पुरुष अनपवर्तनीय आयु वाले होते हैं। इनकी आयु स्थिति जितनी नियत होती है उतनी ही रहती है। इसके पहले वे किसी भी हालत में नहीं मर सकते। सामान्य मनुष्य और तिर्यंच अपवर्तनीय और अनपवर्तनीय दोनों प्रकार की आयु वाले होते हैं। निमित्त के मिलने पर उनकी अकाल मृत्यु हो भी सकती है और निमित्त मिलने पर अकाल मृत्यु नहीं भी होती। तो ऐसा क्यों और किस लिए होता है? तो कर्मवाद के अनुसार जो आयुष्य कर्म चीरकाल तक भोगा जाने वाला होता है वो एक साथ जल्दी से ही भोग लिया जाता है, उसका कोई भी भाग बिना भोगे नहीं छूटता। उदाहरण के लिए, जैसे यदि घास की सघन राशि में एक तरफ से छोटी सी अग्नि की चिंगारी छोड़ दी जाए तो वो चिंगारी एक एक तिनके को क्रमशः या धीरे धीरे जलाते जलाते उस सारी राशि को जलाने में काफ़ी समय लगा सकती है। परंतु वही चिंगारी अगर घास की शिथिल राशि में छोड़ दी जाए तो कुछ ही क्षणों में वो समूची राशि को जला डालेगी। दूसरा उदाहरण, दो समान वस्त्र के टुकड़े एक समान पानी में भिगोए गए, उनमें से एक कपड़े को फैलाकर सुखाया गया और दूसरे को समेटकर। पहला कपड़ा जल्दी सूखेगा और दूसरा बहुत देरी से। पानी का परिमाण और कपड़े की शोषण क्रिया समान होने पर भी कपड़े के संकोच और फैलाव के कारण सूखने में देरी और जल्दी का फर्क पड़ता है। इसी प्रकार समान परिमाण युक्त अपवर्तनीय और अनपवर्तनीय आयु के भोगने में भी सिर्फ देरी और जल्दी का ही अंतर पड़ता है और कुछ नहीं। तो ये थी संक्षिप्त जानकारी अकाल मृत्यु से संबंधित। कितने लोगों को ये बात समझ में आ गई है कमेंट में बताएं, और कितने लोगों को अकाल मृत्यु का ये पॉइंट समझ में नहीं आया है वे भी कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।